DSCR, Debt Service Coverage Ratio, क्या होता है, क्यों जरूद होती है इसकी, तो DSCR जो होता है, वो इसलिए होता है कि वो चेक करता है कि company कितना comfortable है उसके annual debt pay करने के लिए, और जब कोई corporate या कोई MSME किसी bank में loan के लिए जाते हैं, तो वो चेक करते हैं कि आपका DSCR क्या है, वो क्या करते हैं, वो आ statement को study करते हैं, उससे एक formula के formula से वो DSCR निकाल लेते हैं, और उससे क्या पता चलता है, उससे पता चलता है कि आपकी company की solvency क्या है, debt को pay करने की, तो यह है simple DSCR, और अलग-अलग companies का DSCR different हो सकता है, और अलग-अलग banks उसको अलग-अलग तरीके से देख सकते हैं, और उनका ratio भी different होता है, 1 से लेकर 2.5 तक ratio देखते हैं, वो check करते हैं, जो ideal माना जाता है, 1.33 और 1.75, यह एक ideal ratio माना जाता है, यदि आपकी company का ideal ratio यह है, तो आपको easily loan मिल जाएगा आपकी company के लिए, आपके product को grow करने के लिए